हेलो दोस्तों, आज एक बार फिर से हाजिर हूँ मैं ईपीएफओ की नई अपडेट को लेकर। ईपीएफओ ने एक और नई अपडेट कर दी है। क्या है वो अपडेट इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा। इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहना, बहुत खास अपडेट होने वाली है जो कि मतलब पीएफ मेंबर है सभी को जानना बहुत ज़रूरी है। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। उससे पहले बता दूं, चैनल पे फर्स्ट टाइम है सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन जरूर दबा देना, क्योंकि ऐसी वीडियोस आपको हमेशा मिलती रहेगी। ठीक है, तो दोस्तों ईपीएफओ ने एक और नई अपडेट कर दी है। यहाँ पर ईपीएफओ ने अपडेट क्या करी है, जब मैं कल केवाईसी कर रहा था तो मेरा मोबाइल नंबर वहाँ आधार कार्ड से लिंक नहीं था, इस वजह से मैं अपनी केवाईसी को मतलब वहाँ पर रिक्वेस्ट नहीं डाल पा रहा था। लेकिन उसके लिए जब मैं अपना आधार वाला मोबाइल नंबर जो लिंक करने के लिए गया, मैं कॉन्टैक्ट डिटेल में मैनेज में जाके कॉन्टैक्ट डिटेल्स में गया, तो वहाँ पर क्या हो रहा था मेरे साथ, जब भी मैं मोबाइल नंबर डाल रहा था नया, ओटीपी तो मेरे मोबाइल नंबर पर जा रहा था, लेकिन वहाँ पर जब मैं ओटीपी सबमिट कर रहा था तो मेरा जो ओटीपी है वो बार बार इनवैलिड बता रहा था। तो मैं वहाँ पर समझ गया था ये एक साइट की प्रॉब्लम है, ईपीएफओ कुछ ना कुछ नया अपडेट कर रहा है। तो यहाँ पर मैंने जब सुबह उठ के देखा, आज यानी कि मैंने देखा तो ईपीएफओ ने एक नई अपडेट कर दी है कॉन्टैक्ट और mail ID को लेकर। अगर आपको आपके आधार कार्ड के साथ आपका मोबाइल नंबर लिंक है, वही आप अपने ईपीएफओ पोर्टल पे लगा पाएंगे, ठीक। और यहाँ पर आप mail ID भी आपको लगानी पड़ेगी और उसके बाद आपको करना क्या है, उसे वेरीफाइड भी करना होगा। यानी कि जैसे आप आधार से लिंक वाला मोबाइल नंबर अपने ईपीएफओ मतलब पीएफ पोर्टल पे लगाएंगे, ठीक है, तो वहाँ पर आपको उसे वेरीफाई भी करना होगा और mail ID को भी वेरीफाई करना होगा। अगर आप आधार से लिंक वाला मोबाइल नंबर नहीं लगाते तो एक तो आपको केवाईसी आप जब भी करेंगे, नई कोई केवाईसी या बैंक अकाउंट अपडेट करेंगे तो वो नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर बहुत ज़रूरी हो गया है, सभी चीज़ क्या कर दी है अब ईपीएफओ ने आधार कार्ड से लिंक कर दिया है। तो यहाँ पर जब आप मोबाइल नंबर डालेंगे वो आधार वाला होना चाहिए और उसी पर ही ओटीपी जाएगा। अगर आप कोई दूसरा नंबर डालते हैं तो उस पर ओटीपी नहीं जाएगा। जैसे आप आधार वाला मोबाइल नंबर डालेंगे, अपडेट करेंगे, उसके बाद आपको वेरीफाई भी करना होगा, साथ ही mail ID भी वेरीफाई करनी होगी। ये एक रिसेंटली न्यू अपडेट है आज की तारीख में। तो एक और नया अपडेट आज ईपीएफओ ने कर दिया है मोबाइल नंबर और mail ID को लेकर, जो कि अभी तक कल हमें प्रॉब्लम काफ़ी देखने को मिल रही थी। तो दोस्तों उम्मीद है वीडियो में सब समझ में आ गया होगा आपको। अगर आपने भी अभी अपना अपना आधार कार्ड का नंबर जो है, आधार कार्ड से जो मोबाइल नंबर लिंक है वो पीएफ पोर्टल पे यानी कि अपने यूएन पोर्टल पे अपडेट नहीं कर रखा, तो आप जाके उसे अपडेट कर सकते हैं, क्योंकि आगे फ्यूचर में आधार से जो लिंक मोबाइल नंबर है उसी से ही सारे काम होने हैं। तो उम्मीद है दोस्तों आप भी आज ही इसे अपडेट कर लेंगे, ठीक है। सभी पीएफ मेंबर को ये अपडेट कर लेना चाहिए, ठीक है। आ, तो दोस्तों आपको अगर वीडियो अच्छी लगती है तो उसे लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। मिलता हूँ मैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।